हेलो डियर स्टूडेंट्स, बच्चों, आपके GK सब्जेक्ट में हम अभी स्पोर्ट्स पढ़ रहे हैं और ये स्पोर्ट्स का लास्ट चैप्टर है, ठीक है। हम पढ़ रहे हैं Biopics. देखिए आप पेज नंबर 56 ओपन कीजिए और स्पोर्ट्स में हम पढ़ रहे हैं Biopics. तो अब तक हमने पढ़ा, अ, वन, यानी कि यहाँ पर जो उषा है इनके बारे में, बलबीर सिंह इनके बारे में पढ़ा, कपिल देव और कर्णम मल्लेश्वरी, ठीक है। और यहाँ पर, आ, क्या नाम है, आ, फ़िफ्थ, फ़िफ्थ में है आपके खशाबा दादा साहेब, अ, जाधव, ओके। यह है खशाबा दादा साहेब जाधव, यह है शंकर लक्ष्मण, इनके बारे में हम अब तक पढ़ चुके हैं, ठीक है। यानी कि फ़िफ्थ एंड सिक्स्थ यहाँ तक हम पढ़ चुके हैं। अब आज लास्ट में हम पढ़ेंगे सेवेंथ एंड एट्थ इनके बारे में, ठीक है। आप पिक्चर देख रहे हैं और इनके बारे में जो डिस्क्राइब किया गया है वो हम पढ़ेंगे और इनका नाम फिर यहाँ पर लिखेंगे। तो देखिए सेवेंथ देखिए, he is India's gold medal winner. तो यहाँ पर फिर वही ओलंपिक्स की बात ही हो रही है अभी तक। तो रियो, अ, रियो में जो, अ, पैरालंपिक्स हुए, पैरालंपिक्स किसे कहते हैं? तो देखिए एक ओलंपिक है और ओलंपिक के साथ ही साथ पैरालंपिक्स होता है। पैरालंपिक्स वो होते हैं जो, अ, फिजिकली जो चैलेंज्ड लोग होते हैं, यानी कि फिजिकली चैलेंज, यानी कि जो, अ, जिन्हें हम विकलांग कहते हैं, जिनमें, जिनके या तो थोड़ा हाथ की या पैर की प्रॉब्लम होती है जिनमें, ठीक है। तो ऐसे लोगों का जो गेम होता है, ऐसे लोग जब गेम खेलते हैं तो उसे कहा जाता है पैरालंपिक्स। तो he is India's gold medal winner at the Rio Paralympics. तो रियो में जो पैरालंपिक्स हुए थे उसमें इन्होंने क्या किया था, गोल्ड मेडल विन किया था, जीता था, ठीक है। After he broke his own record, own world record, अपना ही वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ने के बाद, with a throw of 63.7 metre in the men's F forty six javelin throw. Javelin throw आपको पता ही होगा, जैसे भाला फेंक प्रतियोगिता होती है, भाला फेंकने के लिए कहा जाता है जेवलिन थ्रो, ठीक है। भाला आपने देखा होगा कि कई बार बच्चे भी जो है, जो छड़ी होती है उसको एक सिरे से पकड़ कर उसको दूर फेंकते हैं, तो ऐसे ही भाला होता है जो आगे से नुकीला होता है और वो हवा को चीरते हुए बहुत तेज़ी से आगे बढ़ता है जब उसे फेंका जाता है, ठीक है। तो उसे कहा जाता है जेवलिन। जेवलिन थ्रो इस गेम्स को कहा जाता है। तो इन्होंने क्या किया था, अपना ही वर्ल्ड रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ा था और इन्होंने फेंका जेवलिन। कितना मीटर फेंका इन्होंने? 63.7 मीटर इन्होंने इतनी दूर जो है ये भाला फेंका था, ठीक है। और उसमें इन्होंने क्या जीता? गोल्ड मेडल जीता इन्होंने, ठीक है, ओके। तो ये है ये व्यक्ति। अब इनके बारे में हम आगे इनका नाम हम लिखें लिखेंगे अभी यहाँ पर। अब आ जाइए एट्थ में, ये पिक्चर बनी हुई है। She missed a bronze medal. उन्होंने क्या किया? ब्रॉन्ज मेडल वो जीत सकते थे लेकिन वो नहीं जीत पाए, लेकिन finished fourth in the women's Produnova vault. Produnova vault क्या होता है? ये जिम्नास्ट होता है। क्या होता है? जिम्नास्ट। जिम्नास्ट में क्या होता है? जैसे दूर से चल के आना, दौड़ के आना और एक टेबल के सहारे ऊपर जंप करना, ठीक है, पलटी मारना ऊपर, ठीक है, उसे कहा जाता है Produnova vault. Final in the Rio Games. तो जो रियो गेम्स हुए थे, जो ओलंपिक्स रियो में हुए थे, उसमें इन्होंने पार्टिसिपेट किया था जिम्नास्ट में, ठीक है, इन्होंने जिम्नास्ट गेम खेला था वहाँ पर। She executed one of the most dangerous feats in gymnast. इन्होंने क्या किया था? मोस्ट डेंजरस यानी बहुत ही खतरनाक स्टेप इन्होंने किया था वहाँ पर। जो जिम्नास्ट होता है, जिम्नास्ट में ये जो प्रोडोनोवा बोल्ट जिसे कहा जाता है, यानी कि दौड़ दौड़ के आना और टेबल से उल्टी जंप खा के आगे बढ़ जाना, ठीक है, तो उसे ये बहुत ही डेंजरस होता है और ये इन्होंने फिनिश किया था, ठीक है। हालांकि ये ब्रॉन्ज मेडल इन्होंने मिस कर दिया, ये ब्रॉन्ज मेडल नहीं जीत पाए, ठीक है। मगर जीतना या नहीं जीतना ये एक अलग बात है, लेकिन सबसे बड़ी बात क्या है कि आप खेलते हैं, खेलना ही बड़ी बात है, पार्टिसिपेट करना ही बड़ी बात है। इसलिए कहा जाता है बच्चों कि जब भी गेम्स होते हैं तो आप हारे या जीतें ये एक अलग बात है, लेकिन आपको खेलना चाहिए, आपको पार्टिसिपेट करना चाहिए, ठीक है।
तो अब देखिए सेवेंथ हमने पढ़ा और एट्थ में पढ़ा, तो इनके नाम हम लिख देते हैं। तो आइए, हमने फर्स्ट सेकंड थर्ड इनके नाम लिखे थे, फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ इनके नाम लिखे थे, और सेवेंथ में देखिए उनका नाम है, ये जो अभी तक हमने पढ़ा कि he is India's gold medal winner at the Rio Paralympics in men's F six, F forty six, F forty six उस गेम को कहा जाता है, जेवलिन थ्रो के गेम को कहा जाता है, ठीक है। जेवलिन थ्रो के गेम को क्या कहा जाता है? F forty six. Javelin throw of sixty three point seven metres, इन्होंने sixty three point seven metre जो है जेवलिन थ्रो फेंका और उसमें क्या जीता? गोल्ड मेडल। और इनका नाम अब देखिए, इनका नाम क्या है? इनका नाम है देवेंद्र झाझरिया। क्या नाम है इनका? दे, देवेंद्र झाझरिया। अब एट्थ पे आइए, she finished fourth in the women's gymnast Produnova vault final in the Rio Games. तो जो रियो गेम्स हुआ था उसमें इन्होंने क्या किया था? प्रोडुनोवा बोल्ट जो जिम्नास्ट का एक गेम होता है वो उसे फाइनल किया था और उसे फिनिश किया था, ठीक है। तो वहाँ पर इन्होंने क्या किया? पार्टिसिपेट किया था जिम्नास्ट में, ठीक है। इनका नाम है बच्चों दीपा कर्माकर। क्या नाम है इनका? दीपा कर्माकर। तो ये देखिए, ये है देवेंद्र झझरिया। सेवेंथ में देखिए यहाँ पर लिखेंगे आप देवेंद्र झझरिया, जैसे नोटबुक पे लिखा गया है, ठीक है। और यहाँ पर एट्थ पे आप लिखेंगे दीपा कर्माकर, ओके। तो यहाँ पर तो आपने लिखना ही है, साथ ही आपने अपनी नोटबुक पे जहाँ पर आप अभी तक लिख, लिख, लिखते आ रहे हैं वहाँ पर आज की डेट डालेंगे, डेट एंड डे। Biopics तो लिखा होगा ऊपर सबसे पहले, जहाँ अभी तक फर्स्ट से लेकर सिक्स तक आपने लिखा है, फिर सेवन्थ से लिखना शुरू कीजिए इसको, ऐसे ही जैसे यहाँ पर लिखा गया है, ठीक है। इसको, इसे लिखिए और क्लीन साफ हैंडराइटिंग में लिखिए ताकि आप इसे अच्छे से पढ़ भी पाएँ। पढ़ेंगे आप इसे, फिर इसे आप लर्न करेंगे, ठीक है। लिखेंगे, पढ़ेंगे और इसे लर्न करेंगे, ठीक है बच्चों। तो ये स्पोर्ट्स का जो पार्ट है ये आज आपका फिनिश होता है। फिर नेक्स्ट, इसके बाद हम नेक्स्ट जब आपका GK का टर्न होगा तो तब आप क्या पढ़ेंगे? इंटरटेनमेंट पार्ट हम पढ़ेंगे।